साशी कल एवरिवान गिल्ज मिन्टोर दे ओफिशली यूटूब चैनल ते मैं थोड़ा सब दा वेलकम कर रहे हैं और उमीद कर रहे हैं कि तुसी जित्थे भी होंगे ठिक ठाक होंगे पीएस पीसेल दा फाइनली रजिस्ट्रेशन करना वास्ते लिंक ओपन हो गया है यानि सानू सुखदा सा मिल गया है ठीक है बहुत सरे स्टूडेंट्स कहरे ने सार की हैपी टीचर्स दे थैंक्यू एवरिवान ठीक है तुसी एद्दा ही हमेशा हर किसे लिए अपने दरवा प्लीज सेशन शेर कर दो शेर कर दो ताकि सारे स्टूडेंट्स नों पता चल जे की की कुछ नवा चेंज हो के आया है पैटरन की है पेपर ऑनलाइन होएगा ओफलाइन होएगा फीस कितना है सब चीज़ां क्लीर होनगी है फारम पर दी डेट दी गल कर दें तो उन्हों ज दोस्तो एदे विच सबतो पहला पर गल कर दें कि PS, PCL दे थ्रू जो पोस्टां पर यहां जा रही है ने एदे च थोड़े लिए पूरी जानकरी मैं सांजी कर रहे है हमां कि 500 जो जईरियां पोस्ट है जो पोस्ट कोड एक ही रखे गया है याता तो हड़े कोड़े इन्हे कि तिन बटे चार इयर लगबग तुसी डिपलोमा जो इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रोनिक्स दे अंदर कीता है उदे चाहिए 60% होने चाहिए गौर्मेंट बॉडी दे थ्रू मतलब या तक किसी कॉलेज तो हो या किसी यूनिवेस्ट्र तुसी कीता होना चाहिए यह दे बराबर तुसी डिगरी अगर A, I, C, T, E तो किती हुई ताद भी तुसी फ़र्म पर सकदी हो उसतो बाद है सिवल देवेच 110 पोस्ट है फुल टाइम थोड़ेकोल सेम कंडिशन होनी चाहिए अगर तुसी फ़र्म पर सकदी हो फिर उन्दे इंटर्नल ओडिटर 9 पोस्ट अगर तुसी फ़र्म पर सकदी हो इन्दे इंटर्मीडिटर ओफ कोस्ट एंड वोक्स अकाउंटेंट एंड जो मीडियेट होएगा चार्टेड अकाउंटेंट इह तुसी फ़र्म पर देवक्त सानुए चीज मेंडिटरी या नौन मेंडिटरी दी लिंक मिलेगी उसतो बाद इलेक्रिशन ग्रेट टू दी हैं पंताली पोस्टा ने तो अडेकोड इन दस्ट है कि मैट्रिक देविच आईटिय होनी चाहिए और साथ प्रसेंट तो अडेकोड होनी चाहिए माक्स डिपलोमा जी ने कीता है इंजिनिरिंग प्याप्रसेंट कंडिडेट ठीक है इस तो बाद अगली गल कर देया है यह पूरी जानकरी दस्ट है कि वेकैंसी केटेगरी वाइज ने जही दिया ठीक है जन्रल देविच किनिया ने जन्रल देविच जिमें 200 है फिर EWS देविच प्याह ने फिर SEMB यानि मजभी से गल कर देया है ठीक है मजभी बालम लिए खिल कर देया है तो याँ पोश्ट आने एद्धा तुसी देख सकते हूं जो भी डिजरब करता है फॉर्म पर सकते हूं यानि एध्थे रेजुरेशन दिगल कर देया है तो बिलेगा सिर्फ केटेगरी वाड़या नो जिद्दन थो नो F.C.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S देख सकते हूं त्यान रखना डी गाला है कि जो भी candidate form परनगे चाहे हो अधर स्टेट देख थोड़े कोड़े पंजाबी पास metric level चे करने ही compulsory है अगर थोड़े कोड़े पंजाबी पास नहीं कीती तो तुसी form नहीं पर सकते थोड़ा form definitely reject होएगा ठीक है इस तो अलावा यानि relaxation दी गाल कर देख तो तुसी देख माइग्रेंट दी गाल है माइग्रेंट कैंडिडेट से अपने notification नो जुरूर पढ़कि अपना form परना age दी गाल कर देख थारा तो लेकि 37 साल तक दी उमर रखी गई है as per the rule regulation of Punjab government है इनने दस है कि relaxation of age दे विच मिलेगी age दे विच relaxation मिलेगी जिनने candidates नो ठीक है यानि SC and BC candidate है पांच साल दी उननो छूट मिलेगी ex-serviceman candidate उननो छूट मिलेगी अगर कोई person disabilities है handicapped उननो 10 साल दी छूट मिलेगी इस तो अलावा तुसी women बगरा है उनना वास्ते तुसी पूरे rule regulation है थे देख सकते हो ठीक है इस तो बाद आप अगे वाद दे है next जान करी जोगे EWS दी जोड़ी गी है जिमें कि commonly जो background ने होना दे सबंदत है journal knowledge दे 10 question सोनगे reasoning दे 10 ने अते English दे 10 ने एथे किसे भी प्रकार दा कोई method दा जिकर नहीं है इस सो नंबर दा question होएगा और दुझी important गल है paper offline होएगा कि online एथे नहीं clear देता है कि test साड़ा online ही होन वाड़ाया ठीक है test online ही होएगा क्योंकि एकवद हम सारे students नो इदाया कि फटा फट असी बास registration कर दिया दोस्तो registration कर ली तुसी पहला officially website ते जाना उसतो बाद recruitment ते जाना recruitment तो बात होनों एक link दिता गया उते click करोंगे click करन तो बात होनों एक proper तरीके ना पहले तो डिक प्रोपर जानकरी पर अथो बात उसी उन्हें सम्मिट करोंगे सम्मिट करन तो बात आड़ेकोड़े OTP आएगी OTP उन्हें तो बात अड़ेकोड़े second परफोर्मा पर आजाएगा second परफोर्मे देवेच तो अड़ेकोड़े यानि जिन्हें भी तो अड़ेकोड़े क्वाड़िफकेशन होदे सिबंद चोएगा थोड़ी फोटो होएगी अपने पेग करना होएगा यह है इंपोर्टन वड़ी निकल के यार यह पूरे नॉटिफकेशन चोऊ तो ड़ेफिनेटली टेस्ट आजाड़ा ओन लाइन ही होण जा रहा होँ है ठीक है उसतो बाद इन्हां यह त्छी किते भी आपानू रिटन टेस्ट दी जानकरी नहीं दसी है कि तो अड़ा रिटन टेस्ट कदों होन जा रहा है इदी जानकरी आप अगे मिलेगी बाकि फर्दर इदे से बंद चे तुसी अगर कोई भी जानकरी लेना चोने हो एथे मिल पास सकते हैं यह थो अनों हेल्पलाइन नंबर देते हैं यह थे कॉंटक्ट कर सकते हैं उमीद कर दें थो अनों पूरी जानकरी समझ आगी होएगी तो दोस्तों इसनों लाइक को और शेर कर दो फटा फट ताकि फिर अपा लडी सी ते गल कर दें ठीक है